फ्रेंड्स, तो आज हम बनाने जा रहे हैं एक ऐसी रेसिपी जो बहुत ही टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में और जिसके आगे महंगी से महंगी डिज़र्ट भी फेल है और ये घर के सामानों से ही बन जाएगी, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन अगर आप उससे पहले मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए बनाते हैं ये महंगी सी डिज़र्ट जो हमारे कम खर्चे में ही बनने वाली है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ गैस पे एक कढ़ाई रखा है और उस पर मैंने एक लीटर दूध डाला है। ये दूध मैंने फुल क्रीम वाली ली है, मलाई वाली दूध। आप नॉर्मल भी ले सकते हैं। तो इसके हमें रबड़ी बनानी है। तो इसे हम गैस पे चढ़ाकर ऑन कर देंगे फ्लेम को और इसे हमें तब तक पकाना है जब तक ये पूरा गाढ़ा ना हो जाए, रबड़ी ना बन जाए इसकी, तब तक इसे हमें पकाना है। तो हम यहाँ गैस पे इसे इस तरह से बॉईल, देखिए दूध में उबाल आने लगी है। तो इसे इसी तरीके से हमें चलाते हुए इसे हमें गाढ़ा कर लेना है। आप एक बार इस रेसिपी को बनाकर देखिएगा, बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में। बच्चे हो बड़े हो सभी को बहुत ही पसंद आएगी और बहुत ही टेस्टी लगती है और घर के सामानों से ही बनने वाली है। दूध को पकाने में हमें थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन ये रेसिपी खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगी। तो दूध को इसी तरह हमें बॉईल होने देना है जब तक ये पूरा गाढ़ा ना हो जाए। बीच बीच में इसे चलाते रहेंगे हम चारों तरफ से। अब यहाँ फ्लेवर के लिए हम इसमें थोड़ी सी इलायची पाउडर डालेंगे, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। अब इसमें चीनी डालेंगे। चीनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा रख सकते हैं। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए दूध लगभग अपनी क्वांटिटी से आधा हो चुका है और ये बहुत ही बढ़िया सी रबड़ी बनना स्टार्ट हो गई है। तो अभी इसे हमें और पकाना है और गाढ़ा करना है जिससे ये थोड़ा और थिक हो जाए।
ये देखिए रबड़ी हमारी रेडी है, ये बनकर तैयार है। बहुत ही बढ़िया सी रबड़ी बनकर तैयार हुई है और बहुत ही बढ़िया सी खुशबू भी आ रही है इसमें से। तो हमें इतना ही गाढ़ा रखना है। अब यहाँ पे हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे क्योंकि ठंडा होने के बाद ये और भी गाढ़ा हो जाएगा, इसीलिए अब हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। इतना ही पकाना है इसे हमें। अब हम गैस पे एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें घी डालेंगे एक चम्मच। घी को हल्का मेल्ट होने देंगे। ये देखिए घी मेल्ट हो चुका है। तो मैंने यहाँ गाजर को कद्दूकस करके रखा हुआ है, तो इस कद्दूकस किए हुए गाजर को हम इसमें डाल देंगे कढ़ाई में और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए धीमी आंच पे भूनेंगे ताकि इसका हल्का कच्चापन निकल जाए। और घी डालने से में बहुत ही अच्छा इसमें टेस्ट आता है। इसी तरीके से चलाते हुए इसे हम दो से तीन मिनट के लिए भून लेना है हमें। बहुत ही स्वादिष्ट सी रेसिपी है ये, कम खर्चे में महंगी वाली डिज़र्ट बन के तैयार हो जाती है और टेस्ट तो इसका बहुत ही ज़बरदस्त लगता है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करके देखें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। अब यहाँ इसमें हम थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे। मैंने यहाँ इसमें शुगर पाउडर डाला है, चीनी का पाउडर। आप इसमें चीनी भी डाल सकते हैं और गुड़ भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो आप वो डालें। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमें बिल्कुल धीमी आंच पे इसे पकाना है, वरना ये जलने लगेगी। गाजर की ये बिल्कुल यूनिक रेसिपी है। gajar ka halwa तो हमने बहुत बार खाया है, एक बार इस तरीके से ट्राई करके देखें, बहुत ही टेस्टी लगती है। अब इसे हम ढककर थोड़ी देर के लिए पकाएंगे ताकि ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए गाजर हल्का हल्का सॉफ्ट होने लगा है, तभी इसे हमें और पकाना है ताकि ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए एकदम।
अब मैंने इसमें यहाँ पर ये जब हम घी निकालते हैं तो उसमें जो खुरचन बच जाती है तो मैंने वो डाला इसमें, जिससे इसमें मावा वाला फ्लेवर आएगा। इसके जगह पे आप मिल्क पाउडर भी डाल सकते हैं या फिर दूध की मलाई डाल सकते हैं, उससे भी बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। मेरे पास ये थी तो मैंने इसे डाल दिया है। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे, चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसे ढककर हम थोड़ी देर के लिए पकने देंगे। ये देखिए गाजर अब बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है, बिल्कुल एकदम सॉफ्ट हो गया है। इसी तरीके का हमें इसे बनाना है। और बहुत ही स्वादिष्ट सी और बहुत ही प्यारी सी खुशबू आ रही है इसमें से। तब इसे ढककर हम एक मिनट के लिए और पकाएंगे। एक मिनट हो चुका है और ये अब हमारा gajar ka halwa बिल्कुल रेडी है, तैयार है ये। तब हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। बस इतना ही हमें पकाना है। ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है, तब इसे ज़्यादा नहीं पकाना है। तो यहाँ पर हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे। अब मैंने यहाँ एक केक बनाने वाला कंटेनर लिया है, आप जो भी कंटेनर लेना चाहे ले सकते हैं। अब इसमें हमने जो gajar ka halwa तैयार किया है वो सारा हलवा इसमें डाल देंगे। ये देखिए मैंने इसमें अच्छे से सेट कर लिया है इसे। अब हमने जो रबड़ी तैयार की थी उसे इसके ऊपर लगाएंगे। ये देखिए रबड़ी जमकर कितना गाढ़ा हो गया है। तो रबड़ी को हम इस पर चारों तरफ अच्छे से फैलाते हुए लगा लेंगे चारों तरफ। ये देखिए मैंने इसे लगा लिया है चारों तरफ अच्छे से। अब इस पे, इस पे हम थोड़े से काजू और पिस्ता से गार्निशिंग करेंगे। आप अपने मनपसंद से गार्निशिंग कर सकते हैं, जैसे भी आप चाहें। तो चारों तरफ इसके हम लगा देंगे इसे।
मैंने यहाँ सारा लगा दिया है और इसे हम थोड़ी देर के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे फ्रिज में दस मिनट के लिए, ताकि ये अच्छे से सेट हो जाए। दस मिनट हो चुके हैं और ये बढ़िया से सेट हो चुका है। तब मैं इसे कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया सा ये मिठाई हमारा, मिठाई बोलिए डिज़र्ट बोलिए जो भी, बहुत ही बढ़िया सी ये रेसिपी बनकर तैयार है। और खाने में तो इतनी स्वादिष्ट लगती है, तो आप भी इसे बनाइए, बहुत ही टेस्टी सा रेसिपी है ये। बच्चे को तो बहुत ही पसंद आने वाली है ये, बड़ों को भी बहुत पसंद आएगी। अब मैं एक पीस और कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी बढ़िया सी ये रेसिपी बनकर तैयार हुई है।